अस्सलाम वालेकुम प्यारे भाई और बहनों, क्या हाल चाल हैं? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आज की जो मेरी वीडियो है वो TRC से रिलेटेड है और PASSPORT की VALIDATION से रिलेटेड है। काफ़ी IMPORTANT INFORMATION है। आ, वीडियो एंड तक देखिएगा और वीडियो के एंड पे मैं आपको एक IMPORTANT टिप्स भी दूंगा जो कि TURKEY आ रहे हैं उनके लिए काफ़ी ज़रूरी है। जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और एंड तक ज़रूर देखें। तो मैं स्टार्ट करता हूँ। देखें, जब आप यहाँ पे आते हैं पाकिस्तान से यहाँ पे, अब आप यहाँ पे TRC लेने आ रहे हैं। अब वो TRC लेने आपकी जो आ, मतलब आप TRC अगर रेंट पे PROPERTY लेकर लेना चाह रहे हैं या PROPERTY ख़रीद कर TRC लेना चाह रहे हैं, तो दोनों कंडीशन में PASSPORT की VALIDATION बड़ी IMPORTANT है। आप ट्रैवल के लिए तो सिक्स मंथ की वैलिडिटी हर आ, मुल्क मांगता है, सिक्स मंथ की एटलीस्ट वैलिडिटी होनी चाहिए। लेकिन जब आप यहाँ पे आ जाते हैं तो आपने TRC सबमिट करनी होती है। अगर आप रेंट पे लेते हैं तो एक साल की PROPERTY ख़रीदते हैं तो आप दो साल की सबमिट कर सकते हैं TRC card. तो इस सूरत में जो आपके PASSPORT की VALIDATION होनी चाहिए, अगर आप एक साल का residence permit यहाँ पे अप्लाई कर रहे हैं, TRC अप्लाई कर रहे हैं, तो आपका PASSPORT एक साल दो महीने वैलिड होना चाहिए। और अगर आप PROPERTY ख़रीद कर दो साल का TRC सबमिट कर रहे हैं तो आपके PASSPORT की VALIDATION दो साल दो महीने या तीन महीने होना चाहिए। ये बड़ी IMPORTANT INFORMATION है, काफ़ी लोग नहीं बताते हैं और यहाँ पे आके उसको रिन्यू करना बड़ा डिफ़िकल्ट होता है। एक और IMPORTANT INFORMATION ये है कि आजकल जो किमलिक यहाँ पे रिजेक्ट हो रहे हैं उनकी एक बहुत ही मेन रीज़न फ़ोटोग्राफ्स है, क्योंकि फ़िज़िकल अपॉइंटमेंट नहीं होती है TRC में। आपको सारे डॉक्यूमेंट अप्लाई करने होते हैं, भेजने होते हैं। यहाँ की कोरियर सर्विस है एक पीटीटी, उसके थ्रू। तो जो आप फ़ोटोग्राफ भेजते हैं उसको भेजने से पहले आपको ये कुछ चीज़ें हैं, ये गवर्नमेंट की वेबसाइट पे ही फ़ाइल मौजूद है जो इन्होंने इंस्ट्रक्शन दी हुई है कि आपकी फ़ोटोग्राफ कैसी होनी चाहिए। तो ये स्क्रीन पे आपके सामने चल रही है कि आपकी देखें फ़ोटोग्राफ का क्लियर होना बहुत ज़रूरी है और आपके सारे डॉक्यूमेंट पूरे होंगे। अगर आपकी फ़ोटोग्राफ क्लियर नहीं होंगी तो आपका आपकी एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जाएगी, क्योंकि फ़िज़िकल अपॉइंटमेंट नहीं है तो वो कैसे आपको जो है वो करेंगे, आइडेंटिफाई करेंगे कि क्या आप यही हैं जो अप्लाई कर रहे हैं। कुछ भी हो सकता है डेफिनेटली, जब इस तरह की चीज़ें आती हैं तो कुछ भी फ्रॉड वगैरह हो सकता है। तो इसमें बहुत बहुत सी चीज़ें IMPORTANT होती हैं। इसे बायोमेट्रिक क्यों कहते हैं? बायोमेट्रिक इसलिए कहते हैं कि जब आप डायरेक्ट कैमरे से पिक्चर खींच कर और वो आप पिक्चर भेजते हैं तो उसमें आप बिल्कुल क्लियर होते हैं, आपके जो फेस है, जो आईज़, नोज़, चिन, आपका जो माउथ, आपका हेयर स्टाइल, हर चीज़ क्लियर होती है। तो अगर आप उसको बाद में पुरानी पिक्चर को स्कैन करके उसको एडिट करके बैकग्राउंड आप चेंज करके लगाएंगे तो डेफिनेटली वो एक्सेप्टेबल नहीं होगी। आप देखें कि इसमें कैसे साइड पोज में पिक्चर्स हैं तो वो, और ये बैकग्राउंड पे देखें कलर डिफरेंट है, तो ये आपकी रिजेक्शन हो जाएगी। अब ये फ़ोटो देखें बैकग्राउंड असल में ये एडिट हुई हुई है, बाद में पुरानी पिक्चर को एडिट किया हुआ है, तो वो साफ पता लग जाता है। तो इसकी वजह से आपका किमलिक रिजेक्ट हो जाएगा। और बाज़ इवन तो मुझे भी असल में इस चीज़ का मैसेज भी आया है यहाँ के गोश दायरे से कि आपकी अगर फ़ोटो सही नहीं है तो आप नीचे दी हुई इंस्ट्रक्शन को फॉलो करें, तो उसी तरह की फ़ोटोग्राफ आप भेजें। अभी आप देखें ये जो लोग ग्लासेस लगाते हैं उनके लिए क्या इंस्ट्रक्शन है कि ना तो वो डार्क ग्लासेस पहने, अगर वो नॉर्मल सन ग्लासेस पहनते हैं, अगर नज़र की ऐनक है तो वो बिल्कुल ऐसे ये पिक्चर खींचने वाला जो है वो आपको ज़्यादा गाइड कर सकता है कि आप किस तरह से बैठेंगे कि आपका शेड ना पड़े उस पर। कैप वगैरह अगर आप पहनते हैं तो नहीं पहननी, ठीक है। विग वगैरह पहनते हैं तो वो नहीं पहननी आपने, ठीक है। और जो ख़ातून स्कार्फ लेती हैं उनके लिए भी ये कि फ़ेस आपका क्लियर फ़ोटोग्राफ में नज़र आना चाहिए ताकि कोई बाद में प्रॉब्लम ना हो। और ये बच्चों के लिए, यानी बच्चे डेफिनेटली बड़ा तंग करते हैं फ़ोटोग्राफ लेते हुए, तो उनकी फ़ोटोग्राफ आप किसी भी तरीके से, अब आपने ये मैनेज करना अपने बच्चे को कि वो उसकी फ़ोटोग्राफ क्लियर हो और सिर्फ़ और सिर्फ बच्चा आए फ़ोटो के अंदर, ना कि पेरेंट्स के हाथ या कुछ उसको हेयर बैंड लगा के वो नज़र आ रहा हो, तो ऐसी चीज़ें आपने ध्यान रखनी है। और बाकी इम्पोर्टेंट टिप ये है कि जो पाकिस्तान से तुर्की आ रहे हैं वो यहाँ पे अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं TRC card आने से पहले passport की बेस पे उनके पास टैक्स नंबर होना चाहिए और यहाँ पे गवर्नमेंट बैंक के पास जाकर आप अपना अकाउंट खुलवा सकते हैं। यूजुअली गवर्नमेंट बैंक आपका अकाउंट खोलते हैं और वो मिनिमम बैलेंस रिक्वायर्ड करते हैं। कुछ आ, कुछ पहले बैंक दस हज़ार टर्किश लीरा रिक्वायर करते थे, अभी तीस हज़ार टर्किश लीरा फ़िक्स डिपॉजिट रिक्वायर करते हैं, जो कि तीन से चार महीने तक ब्लॉक रहता है, लेकिन आपका अकाउंट खुल जाएगा बगैर किमलिक आए passport की बेस पर और आपके टर्किश टैक्स नंबर की बेस पर। तो ये था आज का टिप। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।